Hello friends, recipe Pitara channel में मैं रंजू जी आप सबका स्वागत करती हूँ। आज हम बनाएँगे गुड़ से शरबत। तो गुड़ का शरबत बनाने के लिए हमने लिया है चार छोटे साइज़ के गुड़, एक अदरक का टुकड़ा लिया था तो उसको छील करके हमने कट कर लिया है। एक छोटे साइज़ के नींबू का रस लिया है और पंद्रह से बीस पुदीने की पत्तियाँ ले ली हैं। तो सबसे पहले हम गुड़ को चाकू की सहायता से कट करके छोटा-छोटा कर लेते हैं। गुड़ हमने देसी लिया है, जो गांव में गुड़ बनता है, तो इसका स्वाद बिल्कुल भी ईख के रस के जैसा आता है। तो आप भी अगर यह गुड़ आपको मिले तो आप इसी गुड़ का शरबत बनाएं, नहीं तो कोई भी गुड़ लेकर आप शरबत बना सकते हैं। तो गुड़ से शरबत बनाने के लिए आप किसी भी जूसर या जार का प्रयोग कर सकते हैं, या अगर आप चाहें तो गुड़ को पानी में घोल करके चम्मच की सहायता से तैयार करें और पुदीने की पत्तियां और अदरक को अलग से पीस करके मिक्स कर सकते हैं। तो हमने सारी सामग्री को इसमें जार में भर करके तैयार कर लिया है। तो इसमें आधा कटोरी पानी डाल देते हैं ताकि गुड़ और पुदीने की पत्तियाँ अच्छे से पिस जाएं और इसका पेस्ट बना लेते हैं। तो देखिए पेस्ट बन करके तैयार हो गया है। अब हम इस पेस्ट को अभी तो शरबत नहीं कहेंगे, चूँकि अभी बाकी के पानी मिलाना इसमें बाकी है, तो पेस्ट को छन्नी की सहायता से अच्छे से छान लेंगे और इसमें दो गिलास के लगभग पानी मिक्स करेंगे। पानी बिल्कुल भी ठंडा होना चाहिए। तो हमने पानी को फ्रिज में रख दिया था ठंडा होने के लिए, तो वही पानी मिक्स कर रहे हैं। मेरे रेसिपी की हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे, इसके लिए रेसिपी पिटारा चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में पड़े हुए बेल आइकन की घंटी को क्लिक कर ऑल बटन को प्रेस करें। तो शरबत में हमने पानी भी अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसे हम सर्विंग ग्लास में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो गर्मियों के लिए बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही स्वादिष्ट गुड़ का शरबत बन करके तैयार है। शरबत की यह रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और गुड़ के शरबत का गर्मियों में आनंद लीजिएगा। तो शरबत में हमने छोटे से आइस क्यूब डाल दिए हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।